इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे Economic Importance of Bryophyte, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस। ठीक है, तो इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस में सबसे पहली इंपॉर्टेंस आती है वाटर रिटेंशन एबिलिटी। ठीक है, वाटर रिटेंशन या वाटर होल्डिंग कैपेसिटी किसके पास होती है? मॉसेस के पास एंड सम लीफी लीवरवॉर्ट, जो लीवरवॉर्ट में कुछ लीफी मेंबर हैं उनके पास, बाकी मेनली तो ये मॉसेस के पास होती है। ठीक है, वाटर होल्डिंग कैपेसिटी का मतलब क्या है कि ये अपने वेट से काफी ज्यादा अमाउंट में वाटर को होल्ड करके रख सकते हैं काफी लंबे टाइम तक। ठीक है, जैसे कि अगर हम बात करें स्फैग्नम की, स्फैग्नम जो होता है इसको मेनली हम यूज करते हैं वाटर रिटेंशन एबिलिटी की वजह से। तो स्फैग्नम जो है ये अपने वेट से 18 टू 26 टाइम्स ज्यादा वाटर को होल्ड करके रख सकता है। मतलब जो इसका वेट है अपने वेट से 18 से 26 टाइम ज्यादा वाटर को होल्ड करके रख सकता है। अब क्वेश्चन आता है कि जो सेल्स इसके केस में वाटर को होल्ड करके रखती हैं वो स्पेशलाइज सेल कौन सी होती है और कहाँ प्रेजेंट होती है? तो वो जो स्पेशलाइज सेल्स हैं उनको हम कहते हैं रिटोर्ट सेल। ध्यान से नाम सुनना, उन सेल्स को हम क्या कहते हैं? रिटॉर्ट सेल्स कहते हैं। और ये सरफेस के ऊपर प्रेजेंट होती है। इसका मतलब ये जो रिटॉर्ट सेल्स हैं they are hygroscopic in nature. कैसे नेचर में होती है? हाइग्रोस्कोपिक नेचर की होती है। जैसे ही बाहर ड्राई कंडीशंस आएंगी ये वाटर को लॉस करेंगी, मॉइस्ट कंडीशन आएंगी तो वाटर को एब्जॉर्ब करेंगी। ठीक है, तो they absorb moisture from atmosphere. Atmosphere में भी जो वाटर होता है, मॉइस्चर होता है, उसको भी ये क्या कर सकती है? एब्जॉर्ब कर सकती है। ठीक है, इससे क्या फायदा मिलेगा इस चीज की, इस एबिलिटी को हम यूज कहाँ पे यूज करेंगे? तो इसमें पहला क्वेश्चन तो आ जाता है कि स्फैग्नम को हमने क्या नाम दिया? Absorbent cotton. हमने इसको एब्जॉर्बेंट कॉटन क्यों नाम दिया? क्योंकि ये मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लेती है फ्रॉम the atmosphere. ठीक है, और इसकी इस एबिलिटी को गार्डनर्स यूज करते हैं कहाँ पे बेटा? To keep cut plant part, to keep cut plant parts moist, moist during transportation and propagation. इसका मतलब क्या है कि गार्डनर ने कोई प्लांट का पार्ट कट किया है तो नॉर्मली आपने नोटिस किया होगा कि वो प्लांट का पार्ट कुछ टाइम के बाद ड्राई हो जाता है। क्या हो जाता है? ड्राई हो जाता है। लेकिन हमें उस कट प्लांट पार्ट को मॉइस्ट रखना है लंबे टाइम के लिए, तो हम क्या करेंगे, उसके पैकेजिंग के लिए किसको यूज करेंगे? स्फैग्नम को। स्फैग्नम क्या करेगा? एटमॉस्फेयर से मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करेगा और किसको सप्लाई करेगा? हमारे कट प्लांट पार्ट को सप्लाई करेगा। और यही रीजन था कि हमने एनसीईआरटी में पढ़ा था कि स्फैग्नम को हम यूज करते हैं ट्रांसशिपमेंट ऑफ प्लांट मटेरियल के लिए। किसके लिए यूज करता है? ट्रांसशिपमेंट ऑफ प्लांट मटेरियल के लिए। ठीक है, तो ये तो थी इसकी पहली Economic Importance जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। सेकंड इंपॉर्टेंस आती है पीट की फॉर्मेशन। सबसे पहले तो हम देख लेते हैं कि पीट होता क्या है। तो पीट क्या है बेटा? एक डार्क ब्राउन कलर का सेमी डिकम्पोज्ड मैटर है। कैसा मैटर है? डार्क ब्राउन कलर का सेमी डिकम्पोज्ड मैटर है। अब हम इसके बारे में क्यों पढ़ रहे हैं? सबसे पहली चीज तो इसकी जो फॉर्मेशन होती है वैसे ही होती है जैसे कि कोल और पेट्रोलियम की होती है। ठीक है, लेकिन इसमें डिफरेंस क्या है कि ये जो बनता है वो किसके कॉम्पैक्शन से बनता है? ये बनता है मेजरली, इसका कंपोनेंट होता है स्फैग्नम। हालाँकि इसके अलावा कुछ और मार्शी प्लांट भी इसके साथ कॉम्पैक्टेड हो जाते हैं, मतलब सोइल के नीचे दब जाते हैं और लंबे टाइम तक कई थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स में इसका फॉसिलाइजेशन होता रहता है और तब जाकर के ये एक dark brown semi decompose matter में मॉडिफाई हो जाता है। मतलब जिस तरीके से हमारा कोल और पेट्रोलियम बनता है उसी तरीके से आपका क्या बनेगा, पीट भी बनेगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, it is a valuable fuel. ये उतना ही वैल्यूएबल फ्यूल है जैसे कि हम कोल और पेट्रोलियम को यूज करते हैं, तो इसको भी, अ, फ्यूल के तौर पर यूज किया जाता है। इसके अलावा कैसे यूज करते हैं वो भी हम देख लेते हैं। तो जो भी आपका ड्राइड पीस हो, पीट होता है उसको छोटे-छोटे पीसेस में तोड़ देते हैं, ठीक है, और इनके कट केक्स को यूज किया जाता है एज ए फ्यूल। ड्राइड होना चाहिए। लेकिन दूसरा कई बार क्या होता है, it also used as a source of It is also used as a source of organic matter. कई बार इसको ऑर्गेनिक मैटर के सोर्स के तौर पर भी यूज किया जाता है। कैसे? इसके छोटे छोटे पीसेस लो, ठीक है, और उसको सोइल में मिक्स कर दो। दोनों तरह की सोइल्स में हम इसको मिक्स कर सकते हैं, क्ले सोइल के अंदर भी और सैंडी सोइल में भी मिक्स कर सकते हैं। ये चीज ध्यान रखना। तो पीट जो है इसको एक तो फ्यूल के तौर पर यूज किया जाता है। कैसे? इसको छोटे छोटे पीसेस में कट कर देते हैं और फिर उन पीसेस को फ्यूल के तौर पर यूज कर लेते हैं। दूसरा क्या है कि इसके छोटे छोटे टुकड़े करके हम सोइल में भी मिक्स कर देते हैं, क्योंकि ये सेमी डिकम्पोज मैटर है तो सोइल को न्यूट्रिएंट्स ऑर्गेनिक मैटर प्रोवाइड करेगा। क्ले सोइल में भी हम इसको सप्लाई कर सकते हैं और सैंडी सोइल में भी। ऑर्गेनिक मैटर देता है सोइल को। क्या देता है? ऑर्गेनिक मैटर। अब आता है बॉक्स की फॉर्म में। बॉक्स का काम भी बेटा पीट मॉस करते हैं। कौन करते हैं? पीट मॉस। ये क्या करते हैं? जो शैलो वाटर होता है, कम गहरा जो पानी होता है, शैलो जो वाटर होता है उसके ऊपर रैपिडली ग्रो करेंगे, ठीक है। और जब ये शैलो वाटर के ऊपर रैपिडली ग्रो करते हैं तो ये क्या करते हैं, उस वाटर के ऊपर एक थिक मैट बना लेते हैं, ठीक है, जो कि एक फॉल्स अपीयरेंस देती है। किसकी बेटा? It give a false appearance of solid soil. भाई एनिमल्स को लगेगा कि ये एक सॉलिड सोइल है और वो इसके ऊपर जैसे ही पैर रखते हैं वो नीचे गिर जाते हैं, ठीक है। तो it cause drowning of, drowning of animals and कई बार तो बेटा इवन ह्यूमन भी, एंड ह्यूमन। हमें लगता है उस वाटर सरफेस को देख करके हमें ऐसा लगता है कि वो सोइल सरफेस ही है, और जैसे ही हम या कैटल उसके ऊपर पैर रखते हैं तो क्योंकि नीचे पानी होता है तो एकदम से पानी के नीचे गिर जाते हैं। तो ये होता है bogs, false appearance of soil देता है, ठीक है। अब एक चीज हम देख लेते हैं कि इनकी जो बॉडी होती है उसके ऊपर राइजोइड्स होते हैं। अब राइजोइड क्या करेंगे, सोइल के पार्टिकल्स को बाउंड करके रखेंगे। अब सोइल के पार्टिकल्स को ये बाउंड करके रखेंगे तो सोइल को इरोजन से भी बचाएँगे। और दूसरा इसका कारण क्या है कि ये सोइल के सरफेस के ऊपर एक कारपेट बना देते हैं, तो वो उस कारपेट की वजह से भी ये क्या करते हैं, सोइल इरोजन को रोकते हैं। तो एक तो राइजोइड्स होते हैं इनके पास जो कि सोइल के पार्टिकल्स को बाइंड करते हैं, साथ में ये सोइल के सरफेस के ऊपर एक थिक मैट बना लेते हैं जिसकी वजह से भी ये सोइल को क्या करते हैं, एरोड होने से बचाते हैं बेटा। नेक्स्ट इनकी Economic Importance आती है बायोलॉजिकल सक्सेशन। इसमें हमने पढ़ा ही था कि फर्स्ट लेवल पे तो कौन कौन काम करता है बेटा, लाइकन काम करते हैं। और लाइकन की ग्रोथ करने के बाद लाइकन सुटेबल कंडीशंस क्रिएट कर देते हैं किसके लिए, मॉसेस के लिए। तो फिर सेकंड लेवल पे इकोलॉजिकल सक्सेशन में कौन ग्रो होगा उनके पास, मॉसेस ग्रो होते हैं। तो moss, moss is the second stage किसके ऊपर, बेयर रॉक के ऊपर, बैरन रॉक के ऊपर जो इकोलॉजिकल सक्सेशन हो रहा है उसके ऊपर मॉसेस सेकंड स्टेज पे काम करते हैं और वो धीरे धीरे उस रॉक के सरफेस को फर्टाइल सोइल में कन्वर्ट करते जाएँगे। ठीक है, अब एग्जाम्पल देख लेते हैं कि कौन कौन से मॉसेज। तो बेटा टॉर्ट्यूला, ग्रीमिया, पोलीट्राइकम, ये कुछ एग्जाम्पल है आपके ब्रायोफाइट के मॉसेस के जो बायोलॉजिकल सक्सेशन में इन्वॉल्व होते हैं। नेक्स्ट इनकी Economic Importance आती है एज ए फूड। तो बेटा फूड के तौर पर ब्रायोफाइट का ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल नहीं है, लेकिन ये कुछ स्मॉल एनिमल्स एंड बर्ड्स के लिए फूड के तौर पर भी यूज होते हैं। स्मॉल एनिमल्स के लिए बात करें तो ये यूज करते हैं मोस्टली मॉसेस को, और बर्ड्स की बात करें तो बेटा वो कंज्यूम करता है पोलीट्राइकम को। एक एग्जाम्पल मैंने बता दिया है कि कौन सा bryophyte bird as a food के तौर पर यूज करते हैं। इसी तरीके से ब्रायोफाइट की एग्रीकल्चर में भी Economic Importance होती है। जैसे कि स्फैग्नम हमने कहा कि उसको हम ऑर्गेनिक मैटर के सोर्स के तौर पर भी यूज कर सकते हैं। इसके साथ साथ स्फैग्नम क्या करता है बेटा, अगर हम स्फैग्नम को सोइल के अंदर मिक्स करें तो स्फैग्नम क्या करेगा, it maintain acidity of the soil, soil की एसिडिटी को मेंटेन करेगा। ठीक है, इसका मतलब जिस सोइल में स्फैग्नम ग्रो कर रहा है that soil is good for growth of oxylophytes. Oxylophytes किसे कहते हैं, एसिड लविंग प्लांट्स को कहते हैं।
ऑक्सिलोफाइट्स किसको कहते हैं बेटा? एसिड लविंग प्लांट्स को कहते हैं। तो जो प्लांट एसिड लविंग होते हैं उनमें उन उस सोइल में अगर हम स्फैग्नम को ग्रो करा दें तो ये प्लांट्स इजीली ग्रो कर जाते हैं। तो एग्रीकल्चर में अगर हमें एसिड लविंग प्लांट्स को ग्रो कराना है तो हम पहले सोइल पे किसको ग्रो करा देंगे? स्फैग्नम मोस को ग्रो करा देंगे। तो वो क्या करेगा? सोइल की एसिडिटी को मेंटेन करेगा और वो एसिडिक कंडीशन किसकी ग्रोथ के लिए बेटर रहती है? ऑक्सिलोफाइट्स की ग्रोथ के लिए। नेक्स्ट आते हैं कि इसका एक एग्जाम्पल है मर्सिया। मर्सिया को एक्चुअल में यूज किया जाता है as a indicator of copper. Copper के इंडिकेटर के तौर पर यूज करता है। एक चीज और ध्यान रखना, एक वर्ड कॉमनली पूछ लेते हैं, फॉसिल ब्रायोफाइट कौन सा है जिसका हमें फॉसिल मिल जाता है? तो फॉसिल ब्रायोफाइट के नाम से जाना जाता है हिपैटिसाइट्स को। तो ये चीज आप ध्यान रखना। नेक्स्ट इंपॉर्टेंस आती है मेडिसिन में, ये इंपॉर्टेंट है बेटा। मेडिसिन में पहला ब्रायोफाइट जिसकी इंपॉर्टेंस हम स्टडी करेंगे वो है मार्केंशिया पोलीमॉर्फा। बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, ध्यान से देखना। मार्केंशिया पोलीमॉर्फा, मार्केंशिया पोलीमॉर्फा जो है it can cure liver and lung infection. ये लीवर एंड लंग इन्फेक्शन को क्योर कर सकता है। सा, साथ के साथ इसके पास एंटी ट्यूमर प्रॉपर्टी भी होती है, मतलब ट्यूमर के अगेंस्ट के भी ये काम कर सकता है, एंटी ट्यूमर प्रॉपर्टी भी इसके पास होती है, साथ में लीवर और लंग इन्फेक्शन से भी ये फाइट कर सकता है। इसी तरीके से दूसरा एग्जाम्पल आता है आपका पोलीट्राइकम कम्यून। तो पॉलीट्राइकम कम्यून जो है ये यूज किया जाता है to dissolve kidney and gall bladder stone. Kidney और गॉल ब्लैडर में जो स्टोन हो जाते हैं बेटा, उनको डिसॉल्व करने के लिए जो आयुर्वेदिक मेडिसिन्स देते हैं उनमें किसको भी यूज किया जाता है, पॉलीट्राइकम कॉम्यून को भी यूज किया जाता है। ठीक है, तो ये चीज ध्यान रखना। लास्ट इसमें एग्जाम्पल आता है स्फेग्नोल। स्फेग्नोल क्या है एक्चुअल में? It is a distillate of peat. Peat से डिस्टिलेशन से हम इसको ऑब्टेन करते हैं। अब इसको हम Economic Importance में मेडिसिन में क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि ये स्किन इन्फेक्शन को क्योर करता है।
स्किन इन्फेक्शन के केस में इसको यूज किया जाता है, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंस, इंपॉर्टेंट है। तो मेडिसिन में सबसे इंपॉर्टेंट रोल है water holding capacity and peat, ये दो इसके सबसे इंपॉर्टेंट रोल है, ठीक है, ये से ध्यान रखना। उसके बाद बॉक्स के तौर पर यूज होता है, बायोलॉजिकल सक्सेशन में यूज होता है, ठीक है। और उसके बाद इंपॉर्टेंट है मेडिसिन में इसका रोल। लास्ट इसकी इंपॉर्टेंस और हम देख लेते हैं कि जो ड्राइड मोस होते हैं, दे कैन एब्जॉर्ब मेटल, ये मेटल को भी एब्जॉर्ब कर सकते हैं बेटा, they can absorb metal while, जिसकी वजह से which serve as index of pollution, जिसको हम यूज करते हैं एज ए पोल्यूशन इंडिकेटर के तौर पर। ड्राइड मोस जो है वो मेटल को भी एब्जॉर्ब कर लेते हैं। किसको एब्जॉर्ब कर लेते हैं? मेटल को। और इसको यूज किया जाता है as a index of pollution. Pollution की पोल्यूशन है या नहीं है ये पता लगाने के लिए इसको यूज किया जाता है। तो ये थी बेटा आपकी इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस किसकी? ब्रायोफाइट की। एक बार मैं मेन मेन रिपीट कर देती हूँ, ध्यान से देखना। इसमें सबसे मेन है कि इसको, अ, वाटर होल्डिंग कैपेसिटी होती है, अ, स्फैग्नम की, तो इसलिए इसको ट्रांसशिपमेंट में यूज किया जाता है, लिविंग मटेरियल के ट्रांसशिपमेंट में। दूसरी इसकी इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस है पीट के तौर पर कि स्फैग्नम और कुछ जो बाकी के, अ, मॉसेज होते हैं इनकी कंडेंसेशन से, कॉम्पैक्शन से, कंडेंसेशन नहीं कॉम्पैक्शन से आपका क्या बनता है, पीट बनता है थाउजेंड ऑफ ईयर्स के बाद, जो कि एक इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है इसका, ठीक है। पीट को हम फ्यूल के तौर पर भी यूज कर सकते हैं और as a source of organic matter भी यूज कर सकते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। बॉक्स के तौर पर भी पीट यूज किए जाते हैं। बॉक्स मतलब फॉल्स अपीयरेंस देंगे सोइल, अ, सोइल की, वाटर बॉडीज के ऊपर, तो ड्राउनिंग कराती है कैटल की और इवन ह्यूमन की। तो ये कुछ इंपॉर्टेंस थी एक बायोलॉजिकल सक्सेशन में मॉस सेकंड लेवल पे काम करते हैं। तो ये था बेटा हमारी ब्रायोफाइट की इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस, ठीक है। इसको अच्छे से रिवाइज करें, अच्छे से याद करें। थैंक यू बेटा।